कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित महाराष्ट्र गुजरात में अब प्रकृति भी अपना कहर बरपा रही है। दोनों राज्यों में अब हिका चक्रवात का खतरा मंडरा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ घंटों में तूफान निसर्ग दोनों राज्यों में दस्तक दे सकता है। महाराष्ट्र और गुजरात में बादल छाए हुए हैं और समुद्री लहरें तेज हो गई हैं। मौसम विभाग की माने तो जिस समय ये चक्रवात जमीन से टकराएगा उस समय हवा की गति 120 किलोमीटर रहेगी, जिससे भारी नुकसान होने की आशंका है। तूफान के खतरे को देखते हुए दोनों राज्यों में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय इलाकों में एनडीआरएफ की टीमें तैनात की गई हैं। महाराष्ट्र में एनडीआरएफ की तीन टीमें मुंबई में, दो पालघर में और ठाणे, रायगढ़, रत्नागिरी तथा सिंधुदुर्ग में एक एक टीम को तैनात किया गया है। मौसम विभाग के साइक्लोन ई एटलस के मुताबिक अठारह सौ इक्यानवे के बाद पहली बार अरब सागर में महाराष्ट्र के तटीय इलाकों के आसपास समुद्री तूफान की स्थिति बन रही है। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक ये काफ़ी असामान्य बात है कि जून माह में महाराष्ट्र के तटीय इलाकों से कोई चक्रवात तूफान टकराएगा। मौसम विभाग के मुताबिक ये तूफान गुजरात के द्वारका, ओखा और मोरबी से टकराता हुआ कच्छ की ओर जा सकता है। संभावना जताई जा रही है कि अन्य तूफानों की तरह ये भी कच्छ के कंडला और आसपास के इलाकों में भारी नुकसान पहुंचा सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.